Hi guys, this is Himanshu Siwal, Siwal Classes में आप सभी का स्वागत। जैसा आप थंबनेल पर देख चुके होंगे, आज मैं डिस्कस करने वाला हूं कि बोर्ड का जो साइंस का एग्जाम होने वाला है सेकेंड मार्च टेंथ क्लास का, उसमें आप कैसे अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है, हमारे साथ कैसे कर सकते हैं। और मैं आपको सभी टॉपिक्स और उन टॉपिक्स के जो क्वेश्चन आंसर हैं वो सब लाइव पढ़ाने वाला हूं। यानी फिजिक्स के, हम फिजिक्स की बात कर रहे हैं स्पेशली फिजिक्स के सभी चैप्टर, चार दिन है आपके पास, चार चैप्टर, ठीक है। आज छब्बीस फरवरी है, आज आप इंग्लिश का एग्जाम देके आए हैं, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी का एग्जाम अच्छा हुआ होगा और आज आपने रेस्ट वगैरह अच्छे से कर लिया, ठीक है। आपके पास देखिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीन चीज पढ़नी है। मैं यहाँ फिलहाल आपको सिर्फ फिजिक्स की प्रिपरेशन करवाऊं, तो आप केमिस्ट्री, बायो किसी और चैनल से या जहां पे भी आप पढ़ते हैं उस माध्यम से देख सकते हैं। सभी बच्चों को मेरी एक सलाह पहले ही मैं ये दे दूं कि जिन बच्चों ने पूरे साल अच्छे से पढ़ाई करी हुई है वो लाइव क्लास अटेंड ना करें। वो सभी बच्चे घर बैठकर अपने आप अपनी बुक्स, अपने बनाए हुए नोट्स, अपने करे गए प्रैक्टिस क्वेश्चंस की ही तैयारी अच्छे से कर ले। ये लाइव वीडियोस सिर्फ दो बच्चों के काम आ सकती है। एक तो बच्चे जिन्होंने कुछ पढ़ाई करी ही नहीं, जो चाहते हैं कि भाई हाँ फिजिक्स के अंदर अब हम स्कोर कर लें चार दिनों में, और एक वो बच्चे जो चाहते हैं कि लाइव वीडियो के अंदर हम अपना रिवीजन कर लें, उनके काम आ सकती है। जिन बच्चों ने अच्छे से पढ़ाई कर रखी है पूरे साल, वो ये लाइव वीडियो ना देखें। मैं स्पष्ट कह रहा हूं, मुझे पता है इससे मेरे व्यूज घट रहे हैं, लेकिन आप सभी का फायदा है, ठीक है। अब जरा जिन बच्चों के काम की है वो समझ लें जरा कैसे कैसे आपके काम आ सकती है। तो सत्ताईस फरवरी को लाइट चैप्टर आपको पढ़ाया जाएगा सुबह दस बजे। टाइम का फ्लक्चुएशन हो सकता है, ये मेरी लाइफ की पहली लाइव क्लास होगी, ठीक है, मेरी लाइफ की पहली लाइव क्लास। अभी तक मैं यूट्यूब पर लाइव नहीं पढ़ाया आज, तो लाइट हो सकता है इसमें कुछ प्रॉब्लम आए तो आप थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। लाइट चैप्टर दस बजे सुबह लाइव पढ़ाया जाएगा और आप इस वीडियो के कमेंट में जो भी क्वेश्चंस डाउट पूछेंगे शाम तक, शाम सात आठ बजे तक जितने भी डाउट्स आएंगे और जो मुझे डाउट्स अच्छे लगेंगे अगर, तो मैं उनको आपको रात को नौ बजे लाइव आकर उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे लगते हैं उनकी प्रैक्टिस, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, तो शाम के टाइम काफी सारे हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। सेम अगले दिन इलेक्ट्रिसिटी के लिए मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट और human eye and colourful world. तो चार दिन के अंदर फिजिक्स के चार चैप्टर आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं, अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। अगर मुझे लगा कि कमेंट में डाउट नहीं पूछ पा रहे तो मैं आपको व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा, आप वहां क्वेश्चन भेज दीजिएगा, शाम को आपको उसको सॉल्यूशन मिल जाएगा वीडियो के अंदर लाइव, ठीक है। बशर्ते वो क्वेश्चन थोड़ा अच्छा होना चाहिए ताकि बाकी बच्चों का टाइम वेस्ट ना हो।
और जो बच्चे पढ़ चुके हैं, मैं फिर बता रहा हूं, वो घर पर ही प्रैक्टिस करें। लाइव आओगे यूट्यूब पर टाइम वेस्ट ज्यादा होगा, रिवीजन उतना होगा नहीं, ठीक है। सभी मतलब ऐसे लोग बताते हैं कि लाइव देख लो, ये पढ़ लो, वो पढ़ लो। देखिए सिर्फ उन बच्चों के लिए जिनकी प्रिपरेशन अच्छी नहीं है अभी तक, उनके लिए ये काम आने वाली है, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर कर दें बच्चों तक। काफी बेसिक से हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। वैसे तो टेंथ की फिजिक्स बेसिक ही है, और क्योंकि साथ साथ ट्वेल्थ का भी फिजिक्स का एग्जाम है तो टाइमिंग्स थोड़ी बहुत फ्लक्चुएट हो सकती हैं, ठीक है, वो आपको बता दी जाएंगी जैसे भी हो। चलिए फिर इतना ही रखते हैं आज। Thank you.